अभी हम बात कर ही रहे थे 80 डॉलर पर आ रहे हैं ब्रेंट के दाम। क्या चल रहा है कच्चे तेल में? इतना बड़ा उबाल आया है, आठ परसेंट, साढ़े आठ परसेंट की पिछले हफ्ते रैली भी रही थी। आ, एक बार नेहा से समझते हैं। नेहा बताएं, आज एक साल हो गया है Israel Hamas conflict को भी, आ, बाजार की चाल की भी हम सुबह बात कर रहे थे, कच्चे तेल पर व्यू दें और स्पेशली रिसेंटली के जो डेवलपमेंट्स हैं उसके बाद क्या होगा?
बहुत ही ड्रामेटिक एक्शन देखने को मिला है। आ, मैं Israel Hamas वॉर का तो बता ही दूंगी, ये एक फ्रेश अटैक यहाँ पर आ, हमने हिजबुल्लाह की तरफ से आ, होता हुआ इजराइल की तरफ देखा। इजराइल का जो तीसरा बड़ा शहर है हाइफा, उस पर कुछ ऐसी खबरें रॉयटर्स की तरफ से आ रही हैं, तो ये आप कह सकते हैं कि आग में घी का काम कर रहा है, जिस वजह से हमने पिछले एक डेढ़ घंटे में ऑलमोस्ट एक से डेढ़ परसेंट की स्ट्रेंथ देखी है। अब आपने बात की इजराइल हमास युद्ध की, जी हाँ, एक साल हो चुके हैं और इस दौरान में कच्चे तेल की कीमतों पर नजर डालें तो बहुत तेज वॉल्टिलिटी देखने को मिली है। ये बात सही है कि पिछले कुछ दिनों में इसकी कीमतों में एकाएक दस डॉलर पंद्रह परसेंट का उछाल आया है, लेकिन अगर आप इसकी पूरी टाइमलाइन देखें, जब से युद्ध शुरू हुआ और तब से लेकर अब तक वाई वाई आधार पर तो नेगेटिव रिटर्न है, ऑलमोस्ट आठ से बारह परसेंट, दस परसेंट तक की गिरावट आई है। लेकिन जब ये युद्ध शुरू हुआ था एकाएक पहले हफ्ते में ही साढ़े सात परसेंट की स्ट्रेंथ आई, लेकिन अक्टूबर से दिसंबर के बीच में बीस डॉलर ये गिर गया। फिर साल की शुरुआत से लेकर अप्रैल तक हमने इसमें फिर से अट्ठारह से बीस डॉलर की स्ट्रेंथ देखी और अप्रैल से लेकर सितंबर यानी कि पिछले महीने तक जहां हमने इसे अड़सठ और सड़सठ डॉलर तक स्लिप होते हुए देखा था, ऑलमोस्ट पच्चीस डॉलर का करेक्शन आया और अब हमने देखा कि फिर से यहां पर स्ट्रेंथ आई है। काफी सारे फैक्टर्स हैं, लेकिन मिडिल ईस्ट टेंशन है, इसने लगातार बीच-बीच में इसको चढ़ाने का काम किया है। ओपेक की उत्पादन को लेकर जो भी पॉलिसीज होती हैं, उनके जो भी आउटलुक आते हैं उसका भी इंपैक्ट रहा है। डॉलर इंडेक्स का किस तरह का प्रदर्शन रहा है, चीन, अमेरिका, यूरोप की डिमांड एंड ऑफ कोर्स किस तरह से ब्याज दरों को लेकर रिएक्शंस आए हैं दुनिया भर के बड़े-बड़े सेंट्रल बैंकों के, इन्होंने बहुत रोल प्ले किया है। अब सवाल ये उठता है कि यहां से कहां, अस्सी डॉलर आ गया, छह हफ्ते के बाद ये लेवल देखने को मिल रहा है, अब यहां से क्या होना है। बहुत सारे ग्लोबल बैंक्स की तरफ से अब फिर से हम रिव्यू आता हुआ देख रहे हैं। गोल्डमैन सैक्स, उनका मानना है कि अगर ईरानियन उत्पादन ऑयल फैसिलिटीज को किसी भी तरह की क्षति होती है तो दस से बीस डॉलर तक का आप टेम्पररी यहां पर इजाफा आता हुआ देखेंगे। दो हज़ार पच्चीस में वो नब्बे से पचानवे डॉलर तक ब्रेंट को देख रहे हैं। जेपी मॉर्गन इस आखिरी तिमाही में पिचासी डॉलर के पास, अस्सी डॉलर के आसपास कच्चे तेल को देख रहे हैं। बार्कलेज मानता है कि एक फेयर वैल्यू अगले साल के लिए पिचासी डॉलर है। मॉर्गन स्टैनली पिछहत्तर डॉलर के आसपास इस आखिरी क्वार्टर में देख रहे हैं। सिटी को लगता है कि इस आखिरी क्वार्टर में चौहत्तर पिछहत्तर डॉलर का एक एवरेज बनेगा, लेकिन अगले साल वो अभी भी ये स्टैंड लेके चल रहे हैं कि सप्लाई की स्थिति बेहतर होगी और आप साठ डॉलर तक कच्चा तेल देख सकते हैं। तो ये जो जितने भी बैंकों के नाम मैंने लिए, ये सब पिछले चार दिनों में ही इन्होंने अपने जो आप कह सकते हैं फोरकास्ट हैं या तो रिफ्रेश किए हैं या रीइटरेट किए हैं, लेकिन क्लियरली सब में एक चीज कॉमन थी कि कॉशन है मिडल ईस्ट वॉर और खासतौर से ईरानियन ऑयल फैसिलिटीज अगर सुरक्षित रहती हैं तब यहां पर दिक्कत की बात नहीं है।
और आज सुबह थोड़ी टेंशन कम भी हुई थी, बट अभी हम देख रहे हैं कच्चे तेल पर एक बड़ा उबाल आपको आते हुए दिख रहा है। आइए वागले साहब।